हलो फ्रेंट, मैं राजन और वेलकम पी माई युटूब चप्टणल राजन कीरियर इंस्टेटूट दोस्तों आज हम लोग परेंगे human digestive system में process of digestion के बाद यह आज हम लोगे start किये हैん human digestive system human digestive system में हम लोग बात करेंगे कि human का क्या digestive organs है और क्या elementary canal का structure होता है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं देखिएगा mouth है mouth के just अंदर हम लोग बात करेंगे तो tongue होता है tongue के अंदर osophagus अब osophagus से stomach, stomach से हम लोग बात करेंगे तो small intestine small intestine का सबसे पहला बाद diodenum then उसके बाद jejunum then उसके बाद ileum, ileum के बाद ये कहां चला जाता है तो large intestine में सबसे पहला structure जो है वो क्या कालाता है सिक्कम then उसके बाद आगे चलें तो ये colon कालाता है colon में ये हैं से पहले ascending colon then ये है transverse colon then ये है descending colon और ये जो है हम लोग बात करेंगे single colon होता है जब large intestine लेंगे उससे में detail पढ़ेंगे लेन उसके बाद regular form में चला जाता है तो ये rectum कहलाता है और यह एनस में open होता है तो दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि सबसे पहले कोई भी food हम लोग इंटेक करते हैं वो mouth से इंटेक किए अब उसके द्वारा हम लोग बात करेंगे mouth में जो भी oral cavity, buccal cavity में खाना आया तो यहां पर क्या होगा कि यहां पर अलग-अलग salivory glands के द्वारा तीन पेर में salivory glands पाया जाते हैं parotid gland, sublingual gland और sub-maxillary या फिर sub-mandibular gland तो यह तीनो पेर जो है salivory gland के वो saliva का secretion देते हैं और उसके बाद food को digest करने में मदद करते हैं तो हम लोग mainly बात करेंगे mouth के अंदर 30% starch का digestion हो जाता है carboidate का तो हम लोग बात करेंगे salivory amylase के द्वारा यह process किया जाता है तो digestion के बाद जो भी हम लोग saliva को saliva के द्वारा के द्वारा डाइजेस्ट के उसके बाद खाना को कहां बेजते हैं औस फिगस के अंदर औस फिगस हम लोग बात करेंगे सबसे पहला यह process ingestion का लाता है ingestion के बाद डी गुलूटिनेशन औस फिगस के अंदर आया पेरिस्टाल्टिक मौवमेंट के द्वारा औसो फिगस से खाना कहां पहुंच जाएगा stomach के अंदर अब यहां पर हम लोग देखेंगे कि जो भी gastric glands था gastric glands जो था वो क्या करेगा stomach के अंदर अपना secretion देगा और particular इसको digest करने में मदद करेगा food को अब यहां से यह food कहां चला गया तो यह आ गया small intestine के part में duodenum के अंदर और दोनों जाकर के duodenum के अंदर क्या करता है food को digestion में मदद करता है अब हम लोग बात करेंगे इसके बाद तो digestion हो गया है तो अब absorption maximum absorption jejunum और ileum में होता है पूरे body में हम लोग बात करेंगे तो सबसे ज्यादा absorption जो है jejunum और ileum के अंदर होता है जो कि small intestine का part है अब यह जो डाइजेस्टेट फूड है डाइजेस्टेट फूड जो अंडाइजेस्टेट रह गया यह फिर हम लोग बात करेंगे जो भी focal matter है वह कहां चला आता है मेंन के अदर अब इलियम में आया तो यहां पर इलियोश initially valve पाया जाता है ताकि यह जो है बैध को क्या करें रोके सके तो डच फूल सिक MM का नहीं होता है इसके लिए लिए इलियोorg報 lol अब क्या करता है बैध फॉलिो को रोगता और सिक्कम के अंदर यह open होता है कौन इलियम अब यहां से यह फिकल मैटर दीरे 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 आगे की तरफ बढ़ेगा अब हम लोग कहेंगे कि यह जो सिक्कम है यह कोलॉन कहलाने लगता है यह अब इसके बाद कोलॉन कहलाता है जो कि हम लोग कहेंगे कि सबसे पहले तो यह वाला पार्ट जो भी निउट्रेशन अंडिजस्टेट फूड है कि फिकल मैंटर है कि वह कहां आ गया तो देखिए यहां से हम लोग कहेंगे कि यह लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर यहां से मूव करेगा और यह फ्रांसवर कोलोन फिर डिसेंडिंग कोलोन और यह हम लग बात करेंगे सिगमाइट कोलोन से होते हुए रेक्टम के पास पहुंचाता है फिकल मैटर अब फिकल मैटर का स्टोडे चेंबर का लाता है रेक्टम और रेक्टम के बाद एनस के द्वारा उसको हम लोग क्या करते ह बाहर कर देते हैं diffication के दोवारा diffication process के दोवारा जो भी best product है उसको हम लोग बाहर कर देते हैं अब हम लोग बात करते हैं कि human digestive system क्या है तो सबसे पहले देखेंगे क्या कि human जो है वो hollow joint mode of nutrition को रखते हैं hollow joint mode of nutrition को रखते हैं प्लस ये complex food होता है complex food को digest करना मतलब digestion अगर कहने तो क्या होता है कि complex food simple absorbable form में तोरना ही क्या कराता है? digestion कराता है तो human के अंदर hollow joint mode of nutrition होता है और complex food को mainly digest करके simple absorbable form ताकि हमारे blood या फिर lymph में absorb हो सके जो भी digest हुआ है वो part clear है तो अब देखेंगे parts of elementary का रा अब पूरे digestion में हम देख रहे हैं क्या parts of elementary का राल क्या है तो mouth to anus क्या गालाता है elementary का राल अब इसका जो है parts देख रहे हैं तो सबसे पहले mouth देखते हैं then buckle cavity जिसको oral cavity भी कहा सुखते हैं pharynx में जाएगा food pharynx से जाएगा osophagus, osophagus से stomach stomach से small intestine small intestine से large intestine large intestine से rectum और rectum से inus अब इसमें हम लोग बात करेंगे क्या यह pharynx जो है यहाँ से nasal chamber और यहाँ से mouth दोनों जो है क्या होता है common यहाँ पे pharynx जो है दोनों के लिए same है तो common passage किसके किसके लिए food and air pharynx जो होगा food and air के लिए क्या होगा